Hello student, welcome to my channel. देखो, अगर आप रेलवे में असिस्टेंट लोको पायलट या फिर टेक्नीशियन पोस्ट को प्रेफर करके बहुत सीरियसली प्रिपरेशन ले रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं टेक्निकल सब्जेक्ट कैसे चूज़ करेंगे इसके ऊपर आ, कुछ आ, मेरा सजेशन हो, मेरा एक्सपीरियंस हो, वो आपसे शेयर करूंगा कि आप ऐसे चूज़ करिए, ऐसे देखिए कि आप इजीली ये टेक्निकल पार्ट वो क्वालिफाई कर पाएंगे। टेक्निकल पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता है। अगर आपको पता नहीं है तो थोड़ा इधर ध्यान करिए। देखो, सी बी टी वन है दोनों, मतलब ये जो टेक्निकल असिस्टेंट लोको पायलट या फिर टेक्नीशियन दोनों जो पोस्ट है इसके लिए एग्जाम सेम ही है, पेपर सेम ही होगा, अलग कुछ नहीं है, ठीक है। पहले सी बी टी वन होगा, ठीक है। सी बी टी वन से जो क्वालिफाई करेंगे वो सी बी टी टू में आएगा। सी बी टी टू में दो दो पार्ट है, part A and part B. Part A है जनरल सब्जेक्ट जो सी बी टी वन से मिलता जुलता है, वो क्या है, General science, reasoning, mathematics, general awareness, ये सब है। बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग है पार्ट ए में, जो इसमें पार्ट ए सी बी टी वन में साइंस है, ठीक है। और पार्ट बी क्या है, टेक्निकल सब्जेक्ट, जो टेक्निकल सब्जेक्ट के ऊपर हंड्रेड परसेंट फोकस किया है इसमें, ठीक है। अभी देखो मेरिट लिस्ट बनेगा पार्ट ए से, पार्ट बी से मेरिट लिस्ट नहीं बनेगा, पर जो क्वालिफाई करेंगे पार्ट ए में उनको पार्ट बी क्वालिफाई करके ही आना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि पार्ट बी में फेल करके पार्ट ए खाता चेक किया जाएगा, ऐसा नहीं है। जिनका पार्ट, जो बच्चे पार्ट बी में क्वालिफाई करेंगे उनका ही पार्ट ए का खाता चेक किया जाएगा। और पार्ट बी 75 मार्क्स की टोटल एग्जाम है, जिसमें 35% मार्क्स है मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स। देखो इसमें कोई रिजर्वेशन नहीं है, सब कैटेगरी के लिए सेम ही है, ठीक है। 35% लगभग 26 मार्क्स आपको पानी है, पानी है, ये मैंडेटरी है। अभी देखो ये देख के बहुत लोगों को इजी लगता है, पर इजी नहीं है। ऐसा मेरा बहुत सारे दोस्त हैं जो 80 से 80 प्लस नंबर पार्ट ए में लाए हैं, पर पार्ट बी में 26 नंबर नहीं ला पाए, इसलिए डिस्क्वालीफाई हो गए। देखो ये टफ हो जाते हैं इसलिए क्योंकि ये जो दोनों पेपर है ना, एक ही दिन एक ही साथ ही होगा, अलग से कुछ नहीं होगा। तो आपको अगर ऑप्शन रहेगा कि पार्ट ए पार्ट बी एक साथ है और पार्ट ए से मेरिट लिस्ट बनेगा, तो आप ज़्यादा पार्ट ए की तरफ फोकस करते हैं, पार्ट बी कम फोकस करते हैं, तो इसीलिए पार्ट बी और भी टफ हो जाते हैं। और C B T two, C B T one में भी जनरल सब्जेक्ट है, टेक्निकल सब्जेक्ट नहीं है, तो आप एक जनरल सब्जेक्ट में एक्सपर्ट हो जाते हैं, पार्ट टेक्निकल सब्जेक्ट उतना, उतना पढ़ते नहीं है, इसलिए और भी टफ हो जाता है। इसलिए आपको एक ऐसे सब्जेक्ट चूज़ करना है जो सब्जेक्ट में आप कम टाइम देंगे पर इजीली क्वालिफाई कर लेंगे, ठीक है। ऐसा सब्जेक्ट आपको कैसे चूज, आप कैसे चूज करेंगे ऐसा सब्जेक्ट? तो इसीलिए देखो मेरा, मैंने जिस टाइप से चूज़ किया था वो आपको बता रहा हूँ, आप, आपके हिसाब से ये मतलब सेम ही होगा। देखो आप किसी भी टेक्निकल सब्जेक्ट से हो सकते हैं, आपका इलेक्ट्रिकल हो सकता है, मैकेनिकल हो सकता है, आपको ई आई ई हो सकता है, ऑटोमोबाइल हो सकता है, किसी भी सब्जेक्ट हो सकते हैं, पर सिस्टम एक ही है चूज़ करना, ठीक है। मेरा मैकेनिकल इंजीनियरिंग था, ठीक है, मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग के ऊपर डिप्लोमा किया था। डिप्लोमा में इतना पढ़ाई नहीं किया कोई भी, मतलब मैक्सिमम कैंडिडेट है जो डिप्लोमा में उतना पढ़ाई नहीं करते हैं, क्योंकि उस टाइम उतना सीरियसली हम सीरियस नहीं होते। तो उस टाइम देखो मेरे आ, मेरे सा, मतलब मेरे पास कितना ऑप्शन था, इतना सारा ऑप्शन था कि मैं ये चूज़ करता। अच्छा ये टेबल क्या है? ये टेबल है कि आप जो जिस जिस सब्जेक्ट को बेस्ड बना के इसमें अप्लाई कर रहे हैं एलपी टेक्नीशियन में, वो डिसिप्लिन ये है, और इस डिसिप्लिन के ऊपर आप क्या टेक्निकल सब्जेक्ट पार्ट बी के लिए चूज़ कर पाएंगे वो ऑप्शन दिया गया है। मतलब मेरा मैकेनिकल इंजीनियरिंग था डिप्लोमा में, तो मेरे पास इतना ऑप्शन था कि ये सब सब्जेक्ट में इसमें से कोई भी एक सब्जेक्ट चूज़ कर सकता हूँ टेक्निकल पार्ट के लिए, ठीक है, मतलब पार्ट बी के लिए, ठीक है। तो मेरे पास देखो क्या क्या ऑप्शन था, fitter, mechanic motor vehicle, tractor mechanic, mechanic mechanic diesel, turner, machinist, refrigeration, मतलब ये जो आर ए सी मतलब रेफ्रिजरेशन एंड कंडीशनिंग, आर ए सी कहते हैं इसको, heat engine, millwright maintenance mechanic. देखो इतना सारा ऑप्शन था, पर मैंने क्या चूज़ किया, मैंने चूज़ किया हीट इंजन। और हीट इंजन चूज़ करते ही ना मैंने मतलब उतना फोकस नहीं किया, पर इजीली 26 से बहुत ज़्यादा नंबर, मतलब लगभग 50 के आसपास नंबर मैं लाया था टेक्निकल पार्ट में, पार्ट बी में, पर एफोर्ट बहुत बहुत ही कम दिया था, पार्ट ए की तरफ फोकस किया था। वो किस लिए हुआ, देखो ये आपको ना ध्यान देना पड़ेगा कि आप किस सब्जेक्ट में टेक जब कोर्स किए थे, आईटीआई बीटेक कोई किसी भी कोर्स हो सकता है, तो उसमें क्या सब्जेक्ट आपको इजी लगता था उस टाइम, ठीक है। हाँ, अगर थोड़ा बहुत तो पढ़े होंगे ना, थोड़ा बहुत क्लास किया किया होगा, थोड़ा बहुत इधर उधर के मतलब पढ़ाई किया होगा, एग्ज़ाम के लिए तो मिनिमम इधर उधर के पढ़ाई किए होंगे। तो कौन सा सब्जेक्ट बहुत ही इजी लग, लगता है आपके लिए, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। देखो मेरे पास फिटर था, पर फिटर मैंने मतलब फिटर जो सब्जेक्ट है वो आईटीआई बेस्ड सब्जेक्ट है, और जो डिप्लोमा में है वो अलग से फिटर कोई पार्ट ही नहीं है, ठीक है। डिप्लोमा या फिर बीटेक में अलग से कोई पार्ट ही नहीं है, ये आईटीआई में फिटर एक सब्जेक्ट है। तो जो कैंडिडेट आईटीआई फिटर से किए हैं तो उनके लिए फिटर बहुत ही इजी होगा, मतलब अपना ही सब्जेक्ट होगा। ये जो फिर एम एम भी, ये सब सब्जेक्ट ना मेरे मतलब मेरे दिमाग से ऊपर से जा रहा, दिमाग के ऊपर से जा रहा था, क्योंकि ये टेक्निकल मैकेनिकल का पार्ट तो है सही, पर ऐसा कोई सब्जेक्ट इसमें नहीं था, डिप्लोमा में नहीं था। तो इसीलिए ये मैंने ये सब चूज़ नहीं किया। मैंने इसमें से देखा मेरे लिए क्या क्या ऑप्शन था। देखो ऑप्शन था रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग, ये सब्जेक्ट डिप्लोमा में पढ़ा, मेरे जो कोर्स है उसमें एक सब्जेक्ट है, हीट इंजन एक सब्जेक्ट है, ये दोनों मेरे लिए मतलब मैं इजी समझा। तो आपको अगर इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रिकल में कौन से सब्जेक्ट आपको इजी लगता है ये सोचिए। आप, आप जब कोर्स किया है उसमें कौन से सब्जेक्ट इजी लगता था वो सोचिए, ठीक है। अभी बहुत सारे मैंने अभी इसमें दोनों में से हीट इंजन चुना। देखो इसका रीज़न क्या है वो बताता हूँ। रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग जो आर है, ये बहुत सारे दोस्त मेरा चूज़ किया था, क्योंकि हम जब गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए पढ़ते थे तो आर भी पढ़ना पड़ता था और हीट इंजन वो जो या फिर हीट पंप हो वो भी पढ़ना पड़ता था, ठीक है। पर आ, मैंने आर सी चूज़ नहीं किया इसीलिए क्योंकि इस इससे ना टेक्निकल पार्ट जो टेक्निकल सब्जेक्ट की जो एग्ज़ाम है एस एस सी वगैरह जो भी हो, जेई वगैरह, उसमें कम क्वेश्चंस पूछते थे, तो इसीलिए हम लोग इसको कम पढ़ते थे, आर एस सी कम पढ़ते थे। मतलब मैं तो डिप्लो मतलब जो गवर्नमेंट एग्जाम के लिए पढ़ाई करता था उसमें तो आर एस सी शायद एक आध बार पढ़ा होगा, क्योंकि इसमें से क्वेश्चंस ज़्यादातर पूछते ही नहीं थे, एक आध क्वेश्चन पूछते थे, इसलिए इसको हम स्किप करते थे। पर हीट इंजन बहुत ही अच्छे से पढ़ता था, उसमें से जो आईसी इंजन है, इंटरनल कंबशन जो इंजन है, वो इंजन तो मेरा भाई बहुत ही इजी लगता था मुझे, और मैं तो इससे जितना भी क्वेश्चन है वो इजीली कर, कर लेता हूँ। तो इसलिए, और ये आईसी इंजन हीट इंजन का पार्ट है, ठीक है, तो इसीलिए मैंने ये हीट इंजन चुना। और देखो <laughs> क्या पता है एग्ज़ाम में 90% क्वेश्चन आईसी इंजन से ही पूछा था हीट इंजन सब्जेक्ट की, 90% क्वेश्चन हीट इंजन आईसी इंजन, बस आईसी इंजन से। तो मैंने बस आईसी इंजन से जो क्वेश्चन आया था 100% में श्योर था, वही क्वेश्चन मैंने चूज़ किया, और दूसरा क्वेश्चन मैं आंसर ही नहीं दिया, स्किप कर गया। पर आरएसी में क्या है, जो आरएसी लिए थे, आरएसी बहुत ही वास्ट एक सब्जेक्ट है, आपको हर एक चीज़ रट्टा मारना होगा जो हीट इंजन में नहीं होता। हीट इंजन थोड़ा समझ के पढ़ेंगे तो हो जाएगा, पर आरएसी में आपको बहुत ही दिमाग मतलब रट्टा मार, जो रट्टा मारने की जो ये है ताकत है वो होना चाहिए। तो ये सब्जेक्ट लेके बहुत ही दोस्त से वो फंस गया था। बाद में सोचा कि मैंने, क्योंकि देखो जब गवर्नमेंट एग्जाम के लिए पढ़ता था आरएसी, तो आरएससी कम फोकस करता था, इसलिए आरएससी कम प्रैक्टिस है, तो इसलिए वो कैंडिडेट्स जितना भी पढ़ाई करो सब जाना पहचाना नहीं है, सब अननोन है। और हीट इंजन से जो भी मैं पार्ट पढ़ता था सभी जाना पहचाना होता था, तो हीट इंजन इसलिए बहुत ही ईजीली मैंने क्वालिफाई कर लिया, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग जब आ, कोई भी सब्जेक्ट चुनो, ऐसा चुनो दूसरे की बात में ना आओ, ठीक है, अपने मन से सोचो। जैसे देखो, अगर टेन प्लस टू जो फिजिक्स है, मैथ है, फिजिक्स जो है इलेक्ट्रिशियन, उनके हाथ में इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स, वायरमैन सब्जेक्ट है, पर अगर वो इलेक्ट्रिशियन चूज़ करेंगे तो वो आपके लिए जो फिजिक्स मैथमेटिक्स जो पीसीएम कैंडिडेट है उनके लिए बहुत ईजी होगा। क्योंकि देखो इलेक्ट्रिशियन मतलब क्या है, इलेक्ट्रिकल का पार्ट है, जो रजिस्टर, जिसमें रजिस्टर है, ये सब है, वो सब है, और पैरेलल सीरीज, सीरीज पैरेलल ये सब है, तो बहुत उनके लिए इजी हो जाएगा। जो टेंथ से पढ़ते आए हैं इलेक्ट्रिकल पार्ट, नाइन टेंथ से पढ़ते आए हैं इलेक्ट्रिकल पार्ट, वो हो जाएगा। पर वायरमैन लेंगे, ये भी इलेक्ट्रिकल का, का पार्ट है, पर इसके ऊपर कम पढ़ाई किया था, मतलब ये इसका जो सब्जेक्ट है वो मतलब इसका जो पार्ट है, जो चैप्टर है, इसके ऊपर कम फोकस किया था, इसीलिए वो उनके लिए टफ हो जाएगा। तो ऐसा ही सब्जेक्ट चुनो जो सब्जेक्ट तुम्हें इजी लगता है, दूसरे की बातों में मत आओ। अगर फिर भी कोई डाउट्स है तो कमेंट्स करके पूछ सकते हो, मेरा मुझसे जितना हो सके आंसर देने की कोशिश करूँगा। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।